Hello friend, welcome to SD Tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा के सामान्य अध्ययन के पेपर को सॉल्व कर रहे हैं। ये इसका तीसरा प्रैक्टिस सेट है जो मॉडल पेपर के रूप में बनाया गया है, जो जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा सिलेबस के अनुसार ही बनाया गया है। ठीक है, इसके पहले का दो पार्ट आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जिसमें सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। ठीक है, तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष या उपसभापति कौन था? ठीक है, तो सबसे पहले जान लीजिए नीति आयोग का पहले नाम आ, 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 योजना आयोग था। ठीक है, योजना आयोग था जो 1 जनवरी 2015 को इसको नीति आयोग कर दिया गया। ठीक है, तो नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष पूछ रहा है, तो नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष जो, जो था अरविंद पनगड़िया थे। ठीक है, अरविंद पनगड़िया थे। और इसमें वर्तमान समय में अगर पूछेगा तो वर्तमान समय में ये राजीव महर्षि हैं। ठीक है, राजीव महर्षि हैं। तो इन सभी पॉइंट को याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे प्रथम अरविंद पनगड़िया और राजीव महर्षि जो है इस समय वर्तमान समय में है। ठीक है, और 1 जनवरी 2015 को इसको नीति आयोग की स्थापना किया गया योजना आयोग के स्थान पर। दूसरा नंबर प्रश्न है, सूर्य के प्रकाश में पैराबैंगनी किरणें अभिक्रिया निम्न में से क्या पैदा करती हैं? सूर्य के प्रकाश में पैराबैंगनी किरणें जो है अभिक्रिया निम्न में से क्या पैदा करती हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ओजोन पैदा करती हैं। ठीक है, जब अल्ट्रावेव यानी पैराबैंगनी किरणें समताप मंडल से ऑक्सीजन अणु पर क्रिया करती हैं तो इससे टूटकर दो ऑक्सीजन परमाणु, ठीक है, दो ऑक्सीजन परमाणु का निर्माण होता है। ठीक है, और जब एक परमाणुवीय ऑक्सीजन द्विपरमाणुवीय ऑक्सीजन अणु के साथ अपक्रिया करता है तो त्रिपरमाणुवीय ओजोन, ठीक है, तो त्रिपरमाणुवीय ओजोन जो है का निर्माण होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहा है कि अभिक्रिया के दौरान क्या पैदा करती हैं, तो ये ओजोन पैदा करती हैं। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में भाषा के आधार पर बना पहला राज्य था? तो भाषा के आधार पर बना पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश राज्य अधिनियम जो 1955 द्वारा जो है भारत में भाषा के आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया गया था। ठीक है, और जिसमें मद्रास जो राज्य था तमिलनाडु के तेलुगु भाषी क्षेत्र में शामिल किए गए थे। उस समय उसकी राजधानी क्या थी? तो उस समय वो कर्नूल थी। ठीक है, तो पहला राज्य जो था वो आंध्र प्रदेश था। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चौथा ऑप्शन है इसमें से निम्नलिखित चौथा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित विद्युत ऊर्जा विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एक्स किरणों का। ठीक है, एक्स किरणें जो होती हैं उनकी ऊर्जा सबसे अधिकतम होती है। इनकी ऊर्जा three into ten to the power six, ठीक है, और माइनस करते हैं three into ten to the power seventeen hertz के बीच में होता है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा एक्स किरणों की जो है ऊर्जा अधिकतम होती है। दूसरे नंबर पे आता है पराबैंगनी किरणें, ठीक है, तीसरे नंबर पे आता है दृश्य किरणें, ठीक है, और चौथे नंबर पे आता है ये अवरक्त किरणें। सबसे कम अवरक्त किरणों में होती है और सबसे ज़्यादा जो है यक्स किरणों में होता है अधिकतम ऊर्जा, अधिकतम विद्युत चुंबकीय विकिरण में सबसे अधिकतम ऊर्जा होती है एक्स किरणों में। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग चारों याद रख सकते हैं। सबसे ज़्यादा है एक्स किरणों का, दूसरे नंबर पे पैराबैंगनी, तीसरे नंबर पे दृश्य प्रकाश, चौथे नंबर पर अवरक्त किरणें। ठीक है, कभी-कभी क्रम से भी लगाने के लिए आपसे पूछ देता है। पांचवा नंबर प्रश्न है, नॉर्मन बोरलाग को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो आप लोग जानते होंगे इनको कृषि के क्षेत्र में 1970 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, ये अमेरिका के कृषि वैज्ञानिक है। ठीक है, ये अमेरिका के कृषि वैज्ञानिक है और इनको जो है हरित क्रांति का पिता भी कहा जाता है। ठीक है, हरित क्रांति का पिता भी कहा जाता है। अमेरिका के कृषि वैज्ञानिक हैं और इनको कृषि के क्षेत्र में 1970 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, तो ए ऑप्शन सही होगा। छठवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है, यहाँ पूछा है। प्रश्न को ध्यान दीजिएगा। तो रेटिनिंग किसमें पाया जाता है? तो ये पनीर में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। जैव प्रौद्योगिकी का संबंध किससे है? तो प्लाजिट, प्लाज्मिड मिड्स, प्लाज्मिड्स में है। ठीक है, जैव प्रौद्योगिकी का जो है संबंध किससे है? प्ला, प्लाज्मिड से है, तो आपका ये भी सही है। और गोल्डन चावल में क्या पाया जाता है? तो ये विटामिन पाया जाता है। ठीक है, और ओजोन परत जो है ट्रोटोस्फीयर, तो ये गलत है आपका, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओजोन परत बाह्यमंडल में नहीं, और ये पाया जाता है स्ट्रेटो, स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, यानी समताप मंडल, ठीक है, समताप मंडल में पाया जाता है ओजोन परत। ठीक है, तो ये आपका नहीं पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। रेटनिंग पाया जाता है पनीर में, जैव प्रौद्योगिकी में जो है प्लाज्मिड में पाया जाता है, गोल्डन चावल में विटामिन ए पाया जाता है। ठीक है, और ओजोन परत जो है ये स्ट्रेटोस्फीयर में, स्ट्रेटोस्फीयर में यानी समताप मंडल में पाया जाता है। ठीक है, सातवां नंबर क्वेश्चन है, मीथेन निम्न में से किससे निकलती है या उत्सर्जित होती है? तो धान के खेतों से भी मीथेन गैस प्राप्त होता है और दीमक की बाम्बी से भी प्राप्त होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। मीथेन गैस का वैश्विक तापन जो तापन में जो है 20 परसेंट का योगदान है। मीथेन अपूर्ण अपघटन का उत्पाद है एवं एनाक्सी दशाओं में मीथेनोजेन जीवाणुओं द्वारा जो है उत्पन्न होती है और दीमक सेल्यूलोज का पाचन करते हैं और एवं इस क्रम में मीथेन का उत्पादन करते हैं, ठीक है। तो दीमक का बाम्बी भी हो जाएगा, ठीक है। और इसके अतिरिक्त देखा जाए तो धान के खेती हुआ, जुगाली करने वाले जो पशु होते हैं, जो पशु जो मुँह चलाते हैं उसमें से जो झाग निकलता है उसमें जो है मीथेन उसमें भी पाया जाता है और कोयला की खनन में भी मीथेन गैस की प्राप्ति होती है, ठीक है। तो सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। आठवां नंबर प्रश्न है, सरकारिया आयोग की संस्तुतियाँ निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो सरकारिया आयोग का गठन कब हुआ था ये आप लोग जान लीजिए, तो ये उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था, ठीक है। सरकारिया आयोग का गठन जो है उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था और इसमें केंद्र सरकार द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने के लिए तीन सदस्यीय आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। तो ये ऑप्शन डी सही हो जाएगा, केंद्र राज्य के संबंध से संबंधित था सरकारिया आयोग, ठीक है। और इसके अध्यक्ष थे S R S Sarkaria, R S Sarkaria, ठीक है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में। नौवां नंबर क्वेश्चन है, सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई? संसदात्मक सरकार किस देश में सबसे पहले आरंभ किया गया था? तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा आपका, ग्रेट ब्रिटेन में, ठीक है। ग्रेट ब्रिटेन में सबसे पहले संस्थात्मक सरकार की स्थापना की गई थी और वहाँ की संस्थात्मक सरकार को क्या कहा जाता है और वेस्टमिनिस्टर मॉडल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और देख लीजिए, ब्रिटेन हो गया, भारत हो गया, जापान हो गया, कनाडा हो गया, इस सभी देश में संस्थात्मक सरकार पाई जाती है, ठीक है। भारत में जो संस्थात्मक सरकार है अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इस सारे पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, बिना अनुमति के कितने दिन संसद से अनुपस्थित रहने पर किसी सांसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है? कोई संसद अगर कोई सांसद अगर संसद में अनुपस्थित रहता है कितने दिन तक, तो उसको अब अयोग्य घोषित किया जाएगा? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, साठ दिन तक, ठीक है। यदि कोई सांसद संसद के बिना अनुमति के साठ दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो उसे सदन से निलंबित किया जा सकता है, ठीक है। और इन साठ दिनों की गणना में सदन के स्थगन या सत्रावसान की लगातार चार दिनों की अवधि को शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है। और इस व्यवस्था के अंतर्गत सदन के सुचारू संचालन तथा सदस्यों की उपस्थिति रहने के लिए जो है प्रावधान किया गया है, ठीक है। तो इसमें बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
ग्यारह नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान के किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधान को पाते हैं? नागरिकता किस भाग में दिया गया है? तो आप लोग जानते होंगे भाग दो में है, ठीक है। भारत के संविधान भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक जो है नागरिकता का प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसमें अस्थायी और विपरीत उपबंध नहीं है, ठीक है। इसलिए नागरिकता अधिनियम जो उन्नीस सौ पचपन के अंतर्गत इनमें जो है पाँच आधार बनाए गए थे, जो जन्म से हो और वंश के आधार पर, पंजीकरण के आधार पर, प्राकृतिक के आधार पर, समाविष्ट क्षेत्रों के द्वारा जो है नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। और इसमें संशोधन हुआ था और इसमें उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ बानवे में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार पंद्रह में इसमें जो है संशोधन किया जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो कौन सी जगह है? तो आलमगीरपुरा है। आलमगीरपुर जो है ये कहाँ पे है? तो ये हिंडन नदी पर, ठीक है, हिंडन नदी के बाएँ तट पर उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है, ये भी सही है। और ये हुलास जो है, ये हुलास जो है आपका कहाँ पे है? ये सहारनपुर में है, ठीक है। तो ये दो केंद्र जो है उत्तर प्रदेश में है, तीसरा और चौथा, ठीक है। और कालीबंगा कहाँ पे है? तो कालीबंगा जो है सबसे उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिण में दायमाबाद, उत्तर पूर्व में आलमगीरपुर और मेरठ में जो है उत्तर प्रदेश के पश्चिमी सुतकागेडोर तक विस्तार है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन और चार। तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? तो वो नाना देश थी, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो नाना देश थी ये विदेशी व्यापार से संबंधित थी और यह जो है होयसल साम्राज्य के समय स्थापित हुई थी, ठीक है। होयसल साम्राज्य के समय इसकी इसका स्थापना किया गया था। और इस संस्था ने जो ये नाना देश संस्था था, ये मगध हो गया, मलाया, कौशल, नेपाल, फारस जैसे देशों के साथ जो है वैदेशिक संबंध स्थापित किया था, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? तो पुष्य शुंग मित्र जो था ये क्या था? ये जो है मौर्य सेनापति था, ठीक है, मौर्य सेनापति था, ठीक है। और ये मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या करके जो है शासक बना था, ठीक है। और इसने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे और इसका जो है प्रमाण मिलता है अयोध्या लेख में, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसमें अगर पूछेगा कि इस अश्वमेध यज्ञ में पुरोहित कौन था, तो पतंजलि थे, ठीक है। पतंजलि इसके पुरोहित थे क्योंकि ये ब्राह्मण का बहुत विरोध करता था, ब्राह्मण विरोधी था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
पंद्रह नंबर पूछा है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो सबसे लंबी तटरेखा अगर देखा जाए तो गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा है। ये जो है बारह सौ चौदह दशमलव सात जीरो मीटर है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी समुद्री तटरेखा राज्य माना जाता है कौन सा? गुजरात, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में की निम्नलिखित नदियों में कौन सी पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा घोषित हो गई है? तो उत्तर प्रदेश की कौन सी नदी है? तो ये ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गोमती नदी, ठीक है। ये गोमती नदी है जो अत्यधिक प्रदूषित होने के कारण जो है इसको जैविक आपदा घोषित कर दिया गया है। और ये भी पूछता है गोमती नदी के किनारे शहर कौन कौन से हैं? तो लखनऊ हो गया, ठीक है, जौनपुर हो गया, ठीक है। तो और इसमें पूछ पूछता है कि गोमती नदी का उद्भव किस स्थल से हुआ है? तो ये जो है पीलीभीत से निकली है, ठीक है, पीलीभीत से इसका उद्भव हुआ है, ठीक है। तो दो तीन पॉइंट है, इसको भी याद रखिएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता था? तो इसको जाना जाता था चौथे, ठीक है, चौथे नाम से जाना जाता था, क्योंकि मराठे राज्य की जनता की सुरक्षा के लिए राजस्व के रूप में चौथ नामक जो है कर वसूला जाता था, ठीक है। यह राज्य के उत्पादन का एक बटे चार भाग जो है हो, होता था, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और सरदेशमुखी जो है इसमें एक बटे दस भाग वसूला जाता था कर के रूप में। और ये दोनों जो है, ठीक है, छत्रप छत्रपति शिवाजी द्वारा जो है इसको लागू किया गया था, ठीक है, या आरोपित थी, इसको कहा जा सकता है, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित को कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड का सही उत्तर आपको चुनना है। तो मोहम्मद शाह मोहम्मद शाह का शासनकाल कब था? तो ये सत्रह सौ उन्नीस से लेकर के जो है सत्रह सौ अड़तालीस तक था, ठीक है। और यह रोशन अख्तर के नाम से भी जाना जाता है, यह भी प्रश्न पूछा गया है, मोहम्मद शाह को किस नाम से जाना जाता है? तो रोशन अख्तर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसका काल जो था सत्रह सौ उन्नीस से लेकर के सत्रह सौ अड़तालीस तक था। और जहाँदार शाह जो था, जहाँदार शाह का कार्यकाल जो था सत्रह सौ बारह से लेकर के जो है सत्रह सौ तेरह तक था, ठीक है। और आलमगीर सेकंड जो था, ठीक है, इसका कार्यकाल जो था आलमगीर सेकंड का, ये सत्रह सौ चौवन से लेकर के जो है सत्रह सौ अट्ठावन तक, ठीक है, फिफ्टी एट तक, ठीक है। और आपका अहमद शाह का जो कार्यकाल था, अहमद शाह का कार्यकाल जो है सत्रह सौ अड़तालीस से लेकर के कितना था, चौवन तक, ठीक है। तो सबसे पहले कार्यकाल किसका था? तो आपका सत्रह सौ उन्नीस से लेकर के अट्ठारह तक, उन्नीस से अड़तालीस तक किसका था, मोहम्मद शाह का।
नहीं, यहाँ पे ये हो जाएगा जहांदार शाह सत्रह सौ बारह से लेकर के तेरह तक, ठीक है, बारह से तेरह, ठीक है, इसका था किसका? सा जहांदार शाह का। तो यहाँ पे देख लीजिए दो में पहले पे दो है तो यही सही हो जाएगा, पहले पे दो है, ठीक है, बारह से तेरह, उसके बाद कौन सा आएगा? उसके बाद आ जाएगा आपका सत्रह उन्नीस से अड़तालीस आ जाएगा, ठीक है, उन्नीस से अड़तालीस आ जाएगा, उसके बाद आपका अड़तालीस से चौवन आ जाएगा, फिर चौवन से अड़तालीस आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्रम आप लोग याद रखिएगा और क्रम को पूछा जाता है। और ये मोहम्मद शाह पूछा गया है, तो ये मोहम्मद शाह को जो है रोशन अख्तर के नाम से जाना जाता था। यह अत्यधिक विलासितापूर्ण जीवन जीता था, ठीक है, इसे इन्हें रंगीला शासक भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको रंगीला शासक भी कहा जाता है, किसको? मोहम्मद शाह को, ठीक है। तो इतने पॉइंट है इसमें, आप लोग सभी को याद रखिएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, प्रसिद्ध विश्व विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर निम्नलिखित में से किस पहाड़ी में स्थित है? तो तिरुपति मंदिर किस पहाड़ी में स्थित है? तो यहाँ पे मल्लम मल्ला या इसी को कहते हैं सेसा, शेषाचलम, ठीक है, इसी को शेषाचलम के नाम से भी जाना जाता है। तो ये यहाँ पे स्थित है मल्लम मल्ल मल्ला या शेषाचलम में, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। बीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल निम्नलिखित में से किसका विस्तार है? तो ये किसका विस्तार होता है? तो ये प्लीसोटीन एक अभिनव जमाव के कारण होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका ये सही हो जाएगा, प्लीस्टोसीन, ठीक है। राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल जो है प्लीस्टोसीन एवं अभिनव जमाव का विस्तार है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित राज्य में कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केरल जो है वो इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। तो ये जीव हैं, इनका कालक्रम कौन सा क्रम होगा? तो सबसे पहले आता है कवच वाले जीव आते हैं, ठीक है, पहले नंबर पे कवच वाले जीव आते हैं, फिर पहला कीट आता है दूसरे नंबर पे, ठीक है, फिर कौन आता है? सरीसृप आता है तीसरे नंबर पे है, और उसके बाद जो है पहला स्तनधारी फिर प्राप्त होता है चौथे स्थान पे, ठीक है। तो पहले पे तीन आ जाएगा आपका यहाँ पे, तो इसमें देख लीजिए सी में कूट में है, ठीक है, तीन दो एक चार, ये इसका व्यवस्थित क्रम है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। और कीच तथा कीट तथा कवच वाले जीव क्रमशः जो है शंख, आर्थ्रोपोडा एवं मोलस्का में आते हैं, ठीक है, जबकि सरीसृप और स्तनधारी जो है ये कार्डेटा संघ के जीव होते हैं, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा।
तेईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में किसमें प्रति गाय प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है? यहाँ पे प्रश्न को समझिएगा, प्रति गाय पूछा है, प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है तो ये डेनमार्क का होता है, ठीक है, ये डेनमार्क का है, ठीक है। और अगर पूछे सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन, सर्वाधिक पूछे, ठीक है, सर्वाधिक पूछे तो सर्वाधिक में आपका भारत हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों पॉइंट को याद रखिएगा, प्रति गाय पूछे, प्रति गाय का औसत वार्षिक उत्पादन तो डेनमार्क हो जाएगा, और सर्वाधिक पूछे सर्वाधिक उत्पादन के क्षेत्र में तो वो भारत हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित जनपदों में किसमें महिला साक्षरता दर सबसे कम है? महिला साक्षरता दर सबसे कम है तो श्रावस्ती में सबसे कम है, ठीक है, श्रावस्ती में चौंतीस दशमलव सात आठ है, आठ परसेंट है। और आप बलरामपुर में अगर देखेंगे तो सैंतीस दशमलव चार तीन परसेंट है, ठीक है। और रामपुर में देखेंगे आप, रामपुर में तो चौवालीस दशमलव चौवालीस परसेंट है, ठीक है। और बहराइच में देखेंगे आप तो उनतालीस दशमलव एक आठ परसेंट है। तो इसमें से देख लीजिए कौन सा सबसे कम दिख रहा है, तो आपका चौंतीस दशमलव सात आठ परसेंट जो है श्रावस्ती का है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में कौन सा विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है? आयोडीन का अग्रणी पूछ रहा है, तो चिली जो है ये आयोडीन का अग्रणी उत्पादक देश है। चिली एक समुद्र तटीय दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप देश है, ठीक है। यह महाद्वीप की उच्च आय अर्थव्यवस्था वाला देश है। चिली एंडीज पर्वत और प्रशांत महासागर के बीच स्थित लंबा एक संकरा देश है, ठीक है। यहाँ पे जो है आयोडीन की सबसे उत्पादन अधिक होती है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है, जनगणना 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में किसमें ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंग अनुपात न्यूनतम है? शिशु लिंग अनुपात जो है न्यूनतम है तो ये हरियाणा में है, ठीक है। यहाँ का हरियाणा का अगर डे, डेटा देख 835 लड़कों पर जो है 832 लड़कियाँ, ये शिशु लिंग अनुपात सबसे न्यूनतम है कहाँ का? हरियाणा का, ठीक है। तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है तो किस तारीख को मनाया जाता है? तो ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। और ये कार्यक्रम जो है यूएनडीपी, यूएनडीपी द्वारा जो है अट्ठारह उन्नीस सौ नवासी से इसकी शुरुआत हुई थी यूएनडीपी द्वारा, ठीक है। और प्रत्येक, प्रत्येक ग्यारह जुलाई को जो है विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। और 11 जुलाई अठारह सौ नवासी को विश्व की आबादी पाँच अरब के लगभग हो गई थी, ठीक है, पाँच अरब हो गई थी उस समय। और तभी से इसको जो है इसी आंकड़े के आधार पर जो है विश्व को ग्यारह जुलाई को जो है विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है? भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण कौन करता है? तो ये योजना आयोग, जो अब नीति आयोग हो गया, कब? एक, एक जनवरी 2015 से, ठीक है। तो अब नीति आयोग के द्वारा जो है गरीबी रेखा का निर्धारण किया जाता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है? सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर कौन है? ये करंट का क्वेश्चन है, तो ये है महाराष्ट्र, ठीक है। भारत में महाराष्ट्र की सड़कों की कुल लंबाई प्रथम स्थान पर है, ठीक है। वर्ष 2012 के आंकड़ों के अनुसार इसमें देखा गया था तो महाराष्ट्र में सड़कों की लंबाई चार लाख दस हज़ार पाँच सौ इक्कीस किलोमीटर थी, ठीक है, जो वर्तमान में भी है, ठीक है। तो यहाँ पे महाराष्ट्र ही सही हो जाएगा। तीस नंबर प्रश्न पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन द्वितीयक प्रदूषक है? द्वितीयक प्रदूषक कौन है? तो द्वितीयक प्रदूषक क्या होता है? द्वितीयक प्रदूषक वे प्रदूषक होते हैं जो दो या दो से अधिक प्राथमिक प्रदूषक की, ठीक है, दो प्राथमिक प्रदूषकों की क्रिया से बनते हैं, उसको ही क्या कहता है, कहा जाता है, तो ये द्वितीय प्रदूषक कहा जाता है, जिसमें स्मॉग हो, हो गया, ठीक है, स्मॉग हो गया और धूम्र कोहरा हो गया, इसका उदाहरण है, ठीक है। जो carbon di carbon monoxide, nitrogen के ऑक्साइड, हाइड्रोजन में सल्फर ऑक्साइड, गाड़ियों और चिमनियों की सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में जल करके जो है अमोनिया आदि के साथ अभिक्रिया से उत्पन्न होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्राथमिक प्रदूषक मिल करके जो है जब बनता है तो वहाँ पे द्वितीय प्रदूषक होता है, तो यहाँ पे सही हो जाएगा आपका स्मॉग। और दे अगर वो धू धूल कोहरा दे दे, ठीक है, कोहरा दे दे, धूम्र दे दे, ठीक है, तो ये सारे जो है द्वितीय प्रदूषक में आ जाते हैं। इकतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित समूह में कौन सा इनमें से नहीं है? इस समूह में नहीं है, तो समूह देख लीजिए, आँख, कान, दांत, ये तो हमारे शरीर के हमेशा कार्य करने वाले अंग हैं। ठुड्डी जो होता है, ठुड्डी हमेशा किसी मतलब कार्य नहीं करता है, ये हमेशा कार्य करने वाले, ये मतलब कहने का मतलब है मुंह के अंग है, ठीक है। लेकिन ठुड्डी जो है इससे अलग है, तो कौन सा इसमें पूछा है नहीं है, तो डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। दूसरा बत्तीस नंबर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। A B C D E तथा एफ छह गांव हैं, ठीक है, छह गांव हैं। डी के एक किलोमीटर पश्चिम में एफ है, मान लीजिए डी है ये, यहाँ पे देख लीजिए आप, पूरब इधर हो जाएगा, पश्चिम हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा ऊपर, नीचे दक्षिण हो जाएगा। तब क्या कह रहा है, डी के एक किलोमीटर पश्चिम में, मान लीजिए यहाँ पे डी है तो पश्चिम किधर होगा, पश्चिम आपका इधर हो जाएगा। एक किलोमीटर पर एफ है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, ई के एक किलोमीटर पूर्व में बी है, ठीक है। देखिए ई के एक किलोमीटर पूर्व में बी है। अब देख लीजिए यहाँ पे, मान लीजिए यहाँ पे ई है, एक किलोमीटर पूर्व में यहाँ पे बी हो जाएगा आपका, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, ई के दो किलो, दो किलोमीटर उत्तर में ए है, ठीक है। तो ई के दो किलोमीटर उत्तर में ए है, तो यहाँ से ई डी की कितनी दूरी है, एक किलोमीटर। फिर यहाँ से ऊपर कर देंगे तो यहाँ पे एक किलोमीटर हो जाएगा, तो यहाँ पे ए है कह रहा है, ठीक है। और ए के किलोमीटर पूर्व में सी है, तो यहाँ से एक किलोमीटर, एक किलोमीटर पे सी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर कह रहा है ए के एक किलोमीटर दक्षिण में डी है, ए के एक किलो दक्षिण में तो डी है ये है। तो कतार में पड़ने वाले तीन गांव कौन कौन से हैं, तो कतार में पड़ने वाले हो जाएगा ए, डी और ई, ठीक है, ए डी ई। तो आपका बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। इसको स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग करिएगा एक बार, ठीक है, लेकिन यही आएगा, ठीक है। तैंतीस नंबर प्रश्न है, यदि किसी निश्चित कोड में डी डेट को डब्ल्यू जेड जी वी लिखा जाता है तो निम्नलिखित में से किस कोड को कम लिखा जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए डी ए टी ई को क्या लिखा गया है, डब्ल्यू जेड, डब्ल्यू जेड और जी और वी लिखा गया है। यहाँ पे देखिए ये डी है तो ए बी सी डी चौथे पे आ रहा है, और इधर नीचे से देखिए डब्ल्यू यक्स वाई जेड और ये पीछे से चौथे पे आ रहा है। तो ये क्या किया है, आगे से जिस अंक पे है वही पीछे से इस अंक पे किया है। अब देखिए ए पहले पे है तो ये जेड पहले पे है, टी है तो यहाँ पे जी आएगा, ई है तो वी आएगा। इसी तरह C O M O, C O M E को क्या लिखा जाएगा, तो ये बी सी डी तीसरे पे है तो पीछे से तीसरा कौन हो जाएगा आपका, तो यक्स हो जाएगा। ये वो है तो वो जो है किस स्थान पे आता है, तो वो पंद्रह पे आता है, ठीक है। तो पीछे से हम लोग पंद्रह पे जब करेंगे तो कि क्या हो जाएगा, यल हो जाएगा। इसी तरह यम का हो जाएगा एन हो जाएगा, और ई का क्या हो जाएगा, ई का वी हो जाएगा। तो यक्स यल एच वी हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है इसमें, तो यक्स यल ये एन है, एन वी, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा।
चौंतीस नंबर प्रश्न है, दूसरे चित्र में यक्स का यहाँ मान बताना है, यक्स यहाँ पे क्या वैल्यू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू आएगा आपका उनतीस आएगा, ठीक है, उनतीस आएगा। इसको आप लोग स्क्रीन सेट साट लीजिए और होमवर्क को है इस रीजनिंग को आप लोग हल करके कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो आंसर आपको हम बताते रहें, आंसर उनतीस आएगा, ठीक है, लेकिन मेथड आपको कमेंट करना है, ठीक है। आपको लिए जो है ये होमवर्क है तो इसको ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, ए बी से अमीर है, सी ए से अमीर है, डी सी से अमीर है, ई सबसे ज़्यादा अमीर है। अगर सभी को उपरोक्त अमीर के क्रम में बैठाया जाए तो, तो किसका स्थान मध्य में होगा? तो क्या कह रहा है, ए किससे अमीर है, बी से, ठीक है, और सी किससे अमीर है, ए से, ठीक है, और देखिए डी किससे अमीर है, सी से, तो डी किससे अमीर है, सी से, ठीक है। तो ई, ई सबसे ज़्यादा अमीर है तो ई हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, डी हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा, फिर कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा, फिर हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे अमीर कौन होगा, मध्य में कौन सा है, एक दो एक दो, तो मध्य में कौन आ रहा है, सी आ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ मैथ के सवाल देखेंगे हम लोग, ठीक है। अंडर रूट आठ सौ इकतालीस और अंडर रूट बत्तीस सौ उनचास के मध्य कितनी प्राकृतिक संख्याएँ हैं? तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, अंडर रूट आठ सौ इकतालीस का हम जब वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, उनतीस आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह अंडर रूट बत्तीस सौ उनचास को जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा मान, तो इसका मान आ जाएगा सत्तावन आ जाएगा, ठीक है। सत्तावन स्क्वायर करेंगे तो बत्तीस सौ उनचास आ जाएगा, ठीक है। पहले दोनों का वर्गमूल हम निकालेंगे। तो प्राकृतिक संख्या निकालने के लिए क्या किया जाता है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटा करके फिर माइनस वन कर देते हैं, ठीक है। तो सत्तावन में से उनतीस जब हम घटाएंगे तो क्या प्राप्त होगा, अट्ठाईस प्राप्त होगा, ठीक है। और अट्ठाईस में से एक घटा देंगे तो क्या आ जाएगा वैल्यू हमारा सत्ताईस। तो कितनी प्राकृतिक संख्याएं होंगी, तो सत्ताईस प्राकृतिक संख्याएं होंगी, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। सैंतीस नंबर है, यदि x माइनस वाई का बीस परसेंट और बराबर जो है x माइनस वाई का पचास परसेंट है तो एक्स वाई का संबंध अनुपात बराबर है, किसके बराबर है? तो देख लीजिए यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं मेथड को। तो यक्स यहाँ पे ये प्लस है प्रश्न में, ठीक है, ये प्लस है, ये माइनस है, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है। तो यक्स प्लस यक्स प्लस वाई का बीस परसेंट है तो गुणे बीस बटे सौ हो जाएगा, आप लोग जानते होंगे, बराबर यक्स माइनस वाई का पचास परसेंट, तो यक्स माइनस वाई का पचास परसेंट है तो पचास बटे सौ हो जाएगा। अब देखिए इसको क्या हल करिए, ठीक है, तो दो ये बीस है ना, बीस सेकंड बीस, बीस पच्चीस सौ, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच यक्स प्लस पाँच वाई बराबर, यहाँ पे पचास है तो पचास सेकंड पचास, पचास दूनी सौ, तो टू यक्स हो जाएगा माइनस टू वाई हो जाएगा। अब इसको हम जब इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स को यक्स की तरफ रखिए और वाई को वाई तरफ रखिए, तो ठीक है, तो टू यक्स और टू वाई, यहाँ पे देख लीजिए ये कितना है, बीस पच्चीस सौ यक्स वाई फाइव हाँ देखिए two x minus two y को जब हम इधर पक्षांतरण करेंगे तो two x plus two y हो जाएगा, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, इसको इधर भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे two x plus two y इसको पक्षांतरण करेंगे, इसको इधर लाएंगे, इसको इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे five x minus five y हो जाएगा, ठीक है, जब पक्षांतर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे तो क्या बच रहा है, ठीक है, अब देखिए टू एक्स इधर है और फाइव एक्स इधर है, तो जब ये इधर आएगा फिर जब इसको इसमें से घटाएंगे तो क्या बच जाएगा, तो थ्री एक्स बराबर और टू एक्स यहाँ पे है, ये है, ये भी ये प्लस है ये माइनस है, तो कितना हो जाएगा सेवन वाई, ठीक है, तो थ्री एक्स बराबर हो जाएगा सेवन वाई, तो एक्स बटे वाई बराबर क्या हो जाएगा, साठ ब, सात बटे तीन हो जाएगा, यक्स थ्री एक्स बराबर सात वाई, तो यक्स अपान वाई बराबर कितना हो जाएगा, सेवन बटे थ्री हो जाएगा, यानी यक्स अनुपाते वाई बराबर हो जाएगा कितना, सेवन अनुपाते थ्री, ठीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है, सात अनुपाते तीन के बराबर है। अड़तीस नंबर प्रश्न है, यदि एक राशि का दो वर्षों में साढ़े बारह प्रतिवर्ष की दर पर चक्रवृद्धि ब्याज तीन सौ चवालीस है तो उसी दर के समान राशि पर उसी अवधि के लिए साधारण ब्याज क्या होगा। आपका दर दे दिया है यानी आर दे दिया है, आर है ये, आर कितना दे दिया है साढ़े साढ़े बारह परसेंट, यानी बारह सही एक बटे दो को हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बटे दो लिख सकते हैं, बारह दूनी चौबीस एक पच्चीस बटे दो परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है, तो P one plus R by hundred N minus one, ठीक है। अब इसी को वैल्यू पुट कर दीजिए, पी का मान दिया हुआ है तीन सौ चालीस, ठीक है, बराबर चक्रवृद्धि दिया हुआ है तीन सौ चालीस, ठीक है, तो बराबर क्या हो जाएगा, पी वन प्लस आर का मान दिया है कितना, पच्चीस बटे पाँच है, ठीक है, पच्चीस बटे पाँच है, तो पच्चीस अपान दो गुणे हंड्रेड हो जाएगा तब, ठीक है, का स्क्वायर कितने वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए, तो यहाँ दो वर्ष हो जाएगा, ठीक है, माइनस वन यहाँ पे हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर दीजिए सीधे, तो कितना आ रहा है, पी हो जाएगा one plus one upon eight हो जाएगा। अरे यहाँ पे दो बटे सौ है ना, यहाँ पे ऊपर कितना है, पच्चीस है, पच्चीस चौक को सौ, चार दूनी आठ, ठीक है, तो कितना हो जा रहा है, एक बटे आठ आपका बच जा रहा है, तो एक बटे आठ का स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। अब फिर यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसमें जगह कम रहता है, थोड़ा सा आप लोग भी सॉल्व कीजिएगा, ठीक है इसको। तो पी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे नौ के नौ, आठ करने में आठ एक नौ, नौ बटे आठ का स्क्वायर माइनस वन। अब इसको हम कर देंगे, क्या कर देंगे, तो P का मान कितना हो जाएगा, एट्टी वन, ठीक है, स्क्वायर जब करेंगे नौ नौ इक्यासी हो जाएगा ना, आठ अठाएँ चौंसठ, चौंसठ माइनस चौंसठ, ठीक है, बराबर कितना आ जाएगा आपका, सत्रह बटे चौंसठ आ जाएगा ये, ठीक है, ये P आ जाएगा। अब P बराबर हमको सीधे मान रख देना है, तो 340 दिया ही है गुणे चौंसठ, चौंसठ बटे कितना हो जाएगा सत्रह, ठीक है, सत्रह मान हमारा यहाँ पे निकला जो था, ठीक है। अब इसी को जो है हम जब सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, तीन सौ बीस रुपये आ जाएगा, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका 320, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट लेकर के खुद जो है एक बार रफ कार्य कीजिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी प्रश्न इसमें से पूछे हुए हैं, जो पूछे जाने की संभावना है उन्हीं सभी प्रश्नों को अच्छा रखा गया है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आपका आ जाएगा 320, इसको आप लोग ज़रूर सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। उनतालीस नंबर प्रश्न है, यदि x upon y plus y upon x equal to two है तो x square plus y square upon x y plus y के मान बराबर होंगे, तो किसके बराबर होंगे, इसका मान दिया है दो, ठीक है, और इसका मान पूछ रहा है, तो x square plus y square x plus y बराबर अगर हम दो कर दें, इसका भी बराबर अगर हम दो कर दें, तब देखिए क्या होता है, तब हो जाएगा आपका x square plus y square बराबर टू एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए x square plus y square minus ये इधर हो आएगा तो क्या है, माइनस टू एक्स वाई बराबर क्या हो जाएगा जीरो, तो एक्स माइनस वाई इसका इसका फार्मूला बन जा रहा है, स्क्वायर बराबर जीरो। अब क्या करना है, एक्स माइनस वाई बराबर जीरो और एक्स बराबर हम वाई रख देंगे। जब इसको मान रखेंगे, इसका मान इसमें रखेंगे तो क्या हो जाएगा, Two x square upon two x square आ जाएगा, ठीक है। तो टू एक्स स्क्वायर से टू स्क्वायर मतलब इसका मान कितना हो जाता है, एक हो जाता है, ठीक है। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, कितना आएगा, एक मान आ जाएगा, ठीक है। इसको भी आप लोग सॉल्व कीजिएगा।
140 नंबर प्रश्न है, यदि एक्स वाई जेड धनात्मक पूर्णांक इस प्रकार है कि एक्स संबंधी वाई बराबर एक संबंधी दो, वाई संबंधी जेड बराबर तीन संबंधी पाँच, तो निम्नलिखित में से कौन सा x five x minus three y plus z का संभव मान होगा? तो इसको करने के लिए थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, लेकिन देख लीजिए यहाँ पे, देख लीजिए यक्स संबंधे वाई और वन संबंधे टू और वाई संबंधे जेड बराबर कितना है, तीन संबंधे पाँच है, ठीक है। तो इसको जो हम सॉल्व करेंगे तो एक्स संबंधे वाई बराबर क्या हो जाएगा, तीन संबंधे छः आ जाएगा, और वाई संबंधे जेड बराबर क्या हो जाएगा, छः संबंधे दस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप यक्स और क्या बोलते हैं, यक्स वाई जेड का मान हम यहीं से निकाल लेंगे। तो यक्स का मान क्या, क्या हो जाएगा, तो यक्स बराबर आपका आ जाएगा थ्री ए और वाई का मान आ जाएगा सिक्स ए और जेड का मान आ जाएगा आपका दस ए, ठीक है। तो यही मान जब हम इस समीकरण में रखेंगे, इस समीकरण में रखेंगे तो इसका वैल्यू आपको प्राप्त हो जाएगा सेवन ए, ठीक है। अब सेवन ए विकल्प, विकल्प में जो दिया गया है केवल एक सौ छियानवे जो दिया है, देख लीजिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो एक सौ छियानवे दिया है, छियानवे ही ये इससे जो है पूर्ण रूप से विभाजित हो रहा है, ठीक है। सात से पूर्ण रूप से एक सौ छियानवे ही विभाजित हो रहा है, इसलिए कहा जा सकता है कि जो हमारा सेवन ए मान आया है वो सिर्फ सेवन से एक सौ छियानवे ही विभाजित हो रहा पूर्ण रूप से, इसलिए इसका मान संभव है कितने के बराबर के, तो एक सौ छियानवे के बराबर के, ठीक है। तो इसको भी आप लोग सॉल्व कीजिएगा ज़रूर, ठीक है, जितने भी इसमें प्रश्न दिए गए थे मैथ के। तो आपके कंप्लीट हुए 140 प्रश्न इसमें, ठीक है, 140 प्रश्न कंप्लीट हुए, सॉरी 40 प्रश्न कंप्लीट हुए। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा मैथ में इसमें सॉल्व करने में प्रोसेस बड़ा होता है, दिक्कत होती है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के स्वयं जब इसको सॉल्व करेंगे, ये सारे प्रश्न जो है जीडीसी, पीजीटी प्रवक्ता जितने में भी है जो है जो सामान्य अध्ययन में पूछे जाते हैं यूपीएससी द्वारा, सारे प्रश्न उन्हीं से रखे गए हैं, ठीक है। तो आने की संभावना बहुत ज़्यादा अधिक रहती है, ठीक है। तो इसको प्रैक्टिस सेट के रूप में हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा वीडियो। फिर मिलते हैं, ठीक है। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।